Rahim. Dear student, Assalamu alaikum. Today is lecture number 3 of Bot 401. The topic is dictyosomes or Golgi bodies. It was discovered by Camillo Golgi in 1898 और ये सारे के सारे यूकैरियोटिक सेल्स में पाया जाता है। प्लांट सेल्स में इसको हम Dictyosomes कहते हैं, एनिमल सेल के अंदर ये golgi apparatus कहलाता है। बेसिकली ये फ्लैटेंड मेम्ब्रेन बाउंडेड सैक्स होते हैं और उस जिसको हम सिस्टर्नी कहते हैं। सिस्टर्नी के साथ अगर हम उसके जो एसोसिएटेड वेसिकल्स हैं वो शामिल कर लें तो ये golgi complex कहलाता है। It is a system of interconnected tubules. इनकी जो तादाद है ये उन सेल्स में ज़्यादा होती हैं जिनके अंदर सीक्रीशन ज़्यादा होती हैं। प्लांट्स के अंदर जो नंबर ऑफ प्लांट सेल्स में number of dictyosome few hundreds होते हैं, जबकि लोअर ऑर्गेनिज्म लाइक प्रोटिस्टा और एल्जी के अंदर ये 4 और इससे कम तादाद में होते हैं। सिस्टर्नी की जो फार्मेशन होती है, सिस्टर्नी की जो फार्मेशन है उसमें SER से वेसिकल्स निकलते हैं जो आपस में मिलकर फिर सिस्टर्नी बनाते हैं। अगर हम इसका स्ट्रक्चर देखें तो जो Dictyosomes होते हैं उसकी दो सरफेसेस होती हैं, एक को हम कहते हैं सिस या फार्मिंग फेस, दूसरी कहलाती है मैच्योरिंग फेस। इनकी जो थिकनेस है वो और केमिकल कंपोजिशन वो दूसरी मेम्ब्रेन से डिफरेंट होती है। जो सिस फॉर्म है जिसको हम फार्मिंग फेस कहते हैं वो आउटर कन्वेक्स सरफेस बनाती है और जो ट्रांसफार्म है वो मैच्योरिंग सरफेस या मैच्योरेशन फेस कहलाता है। ये इनर कनकेव फेस होती है और ये प्रोटीन्स को रिसीव करते हैं और बाद में उसकी ट्रांसपोर्ट के अंदर इन्वॉल्व होते हैं। सीक्रीशन की जो फॉर्मेशंस होती हैं इसके 4 स्टेप्स हैं। सबसे पहले राइबोसोम से जो सीक्रीशंस आती हैं जिसको मोस्टली हम प्रोटीन कहते हैं वो SER के पास आकर in the form of transport vesicle की सूरत में वो सिस फॉर्म के साथ फ्यूज़ करती हैं। Then जो ट्रांसफॉर्म है वहाँ से सिक्रीटरी वेसिकल्स निकलते हैं in the form of budding. जब ये सिस से ट्रांसफॉर्म के अंदर ट्रांसपोर्ट हो रहे होते हैं तो उसके दरमियान में गोल्जी के अंदर पाए जाने वाले एंजाइम इनमें से शुगर मॉलिक्यूल्स को रिमूव करके उसकी जगह पर दूसरे ओलिगोसैकेराइड्स ऐड करते हैं। इस तरीके से इनके अंदर मॉडिफिकेशंस होती हैं। लास्ट पे ये जो वैक्यूल्स निकलते हैं या वेसिकल निकलते हैं इनको हम सिक्रीटरी वेसिकल्स कहते हैं। They are fused with plasma membrane and then exported outside the cell. Now functions of dictyosome, जिसका सबसे पहला फंक्शन है सेल सिक्रीशन, कि ये सेल सिक्रीशन प्रोड्यूस करते हैं। सिक्रीशंस वो प्रोडक्ट्स होती हैं जो राइबोसोम्स की सरफेस के ऊपर बनती हैं और उसके बाद इसको जो है वो क्या, फॉर एग्जांपल मैमल्स के अंदर जो पेंक्रियाज होता है वो सिक्रीटरी ग्रेन्यूल्स की सूरत में उसके अंदर एंजाइम को पैक करके भेजता है जो डाइजेशन के अंदर जिसका रोल है। ट्रांसपोर्टेशन के अंदर ये इन्वॉल्व हैं, ये प्रोटीन्स और एंजाइम्स को आउटसाइड the cell transport करने में भी इन्वॉल्व हैं। और ये मॉडिफिकेशन जो इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन है, प्रोटीन्स और लिपिड्स के अंदर ये कार्बोहाइड्रेट ऐड करते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन्स और ग्लाइकोलिपिड्स बनाते हैं। नंबर 4 पे इनका जो फंक्शन है वो नए प्लांट सेल के अंदर सेल वॉल फॉर्मेशन है। डिक्टियोसोम जो है वो फ्रेगमोप्लास्ट बनाते हैं। फ्रेगमोप्लास्ट जो है वो साइटोकाइनेसिस जो प्लांट सेल की होती है उसमें ये स्पेशल स्ट्रक्चर बनता है।
दूसरा जो हमारा पार्ट है वो है वैक्यूल। वैक्यूल जो है बेसिकली ये कंपार्टमेंट्स होते हैं जो सेल के अंदर, ख़ासतौर पे प्लांट सेल के अंदर या एनिमल सेल के अंदर प्रोटोप्लास्ट के अंदर मौजूद होते हैं और उनकी जो मेम्ब्रेन है उसको हम टोनोप्लास्ट कहते हैं और उसके अंदर जो है मौजूद होता है सेल सैप, या इसको हम कहते हैं vacuole sap, which contains aqueous solution. Plant और एनिमल दोनों सेल्स के अंदर ये होते हैं। फ़र्क सिर्फ ये है कि एनिमल सेल्स के अंदर जो है वो तादाद में ये ज़्यादा होते हैं और साइज़ में ये स्मॉल होते हैं। इसके मुकाबले में प्लांट सेल्स के अंदर जो है वो साइज़ में ये बड़ा होता है और एक ही सेंट्रल वैक्यूल बनाता है। ज़्यादातर प्लांट सेल के साइटोप्लाज्म को इसी ने जो है वो कवर किया होता है। इसके अंदर जो पेरेन्काइमा सेल्स होते हैं उनके अंदर 90% जो स्पेस है वो प्लांट वैक्यूल के ने कवर की होती है। मेरिस्टेमेटिक सेल्स के अंदर जो है सेंट्रल लार्ज वैक्यूल एब्सेंट होते हैं, लेकिन उनके अंदर स्मॉल साइज के बहुत सारे वैक्यूल्स होते हैं। जो वैक्यूल होते हैं उनकी जो सेंट्रल वैक्यूल की जो फॉर्मेशन है वो बेसिकली स्मॉल साइज के वैक्यूल्स की आपस में फ्यूजन से बनती है। स्ट्रक्चर वाइज इनके इर्द गिर्द जो है वो सिंगल मेम्ब्रेन होती है जिसको हम टोनोप्लास्ट कहते हैं और इसकी जो थिकनेस है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बराबर होती है, लेकिन इसके अंदर एक्टिव ट्रांसपोर्ट की एबिलिटी होती है। फॉर्मेशन में ये होता है कि ये ER और Dictyosomes से बनते हैं। ख़ास तौर पे जो ER से जो प्रोटीन पार्ट होता है मेम्ब्रेन का वो बनता है, जो आगे फिर ये प्रोटीन को ट्रांसफ़र कर देते हैं in the form of budding और स्मॉल वेसिकल्स की सूरत में पैक करके आगे भिजवाते हैं। जो इसके अंदर कंटेंट्स होते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें वैक्यूल के अंदर होती हैं, मोस्टली इसमें सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट वो वाटर है जो कि मोस्ट अबंडेंट है। सेकंड नंबर पे सॉल्यूट्स होते हैं जो पोटाशियम, सोडियम, कैल्शियम, फॉस्फेट और सल्फेट आयंस की सूरत में होते हैं। इसके अलावा sucrose, glucose, organic acids, phenolics like tannins, nitrogenous waste में amino acid, peptides, proteins. Now come to their functions. इनका जो सबसे पहला फंक्शन है वो है सेल को एक्सपेंड करना। प्लांट सेल के अंदर जो है ये वैक्यूल जब पानी के अंदर इसके अंदर भर जाता है तो ये सेल को एक्सपेंड कर देते हैं, साइज़ में इजाफा कर देते हैं, जिसकी वजह से साइटोप्लाज्म को ये डाइल्यूट नहीं करते। दूसरा फंक्शन इसका है स्टोर हाउस, कि ये वैक्यूल जो है वो स्टोर हाउस के तौर पर एक्ट करता है, वाटर को स्टोर कर सकता है, सेल प्रोडक्ट्स को और मेटाबॉलिक इंटरमीडिएट। इंटरमीडिएट्स मीन रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस के दौरान जो इंटरमीडिएट कंपाउंड्स बनते हैं। इसके अलावा ये रिजर्व फूड मटेरियल को स्टोर कर सकता है in the form of proteins, flavonoids and alkaloids. Seed के अंदर जो है जो लार्ज साइज के वैक्यूल्स हैं वो स्टोर कर सकते हैं फूड को, जो कि बाद में फ्यूचर में जर्मिनेशन के अंदर जो है वो यूज़ होती है। मेटाबॉलिक वेस्ट को भी ये स्टोर कर सकते हैं। मेटाबॉलिक वेस्ट को ये परमानेंटली स्टोर कर सकते हैं। जो टोनोप्लास्ट होती है वो वेस्ट के लिए इम्परमिएबल होती है। स्पेशली ख़ासतौर पे प्लांट के लीफ के सेल्स के अंदर ये जो सेंट्रल वैक्यूल है ये बहुत ज़्यादा अमाउंट में नाइट्रोजनस वेस्ट को स्टोर करके जब अपने पत्तों को गिरा देते हैं, इस तरीके से ये एक मैकेनिज्म ऑफ एक्सक्रीशन है प्लांट्स के अंदर। नंबर 4 पे they can store calcium, कि ये कैल्शियम को in the form of calcium oxalate की सूरत में स्टोर कर सकते हैं। जो कैल्शियम होता है ये बहुत सारे प्लांट्स के अंदर एंजाइम की एक्टिविटी के अंदर जो है वो क्या इन्वॉल्व है। प्लांट्स के अंदर ये टर्जिडिटी काज करते हैं, मीन के टर्गर, और वो जो टर्गर है वो प्लांट सेल्स को सपोर्ट करता है, जिसकी वजह से लीव्स और यंग प्लांट्स की शेप जो है वो मेंटेन होती है। They can also store pigments like anthocyanins. ये जो पिगमेंट्स होते हैं ये प्लांट के फ्लावर को, फ्रूट्स को या वेजिटेबल्स को डिफरेंट किस्म के कलर्स दे सकते हैं। लास्ट पे ये प्लांट सेल्स की ग्रोथ के अंदर भी इन्वॉल्व हैं। जब इनके अंदर जो है वो स्पेस भर जाती है या वाटर एंटर होता है, टर्जिडिटी की वजह से ये एनलार्ज होते हैं, तो इंटरनल प्रेशर क्रिएट होता है, तो सेल वॉल के अंदर मटेरियल इकट्ठा होकर सेल को परमानेंटली तौर पे साइज़ में इजाफे का बायस बनते हैं। Thank you very much.